जी हाँ दोस्तों, आज की वीडियो में हम आप लोगों को यहाँ पर दिखाने वाले हैं कि हम अपने मोबाइल से किसी दूसरे मोबाइल को कैसे ट्रैक करेंगे और उसका डाटा कैसे चेक करेंगे और उसकी लोकेशन भी कैसे चेक करेंगे और उसके मोबाइल में लॉक और पासवर्ड कैसे हम चेक पता कर पाएंगे। तो सभी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिल जाएंगी। तो फटाफट से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो सबसे पहले हमें अपनी लोकेशन वाली सेटिंग को ऑन करना है और यहाँ पर आ जाना है। तो यहाँ पर आने के बाद आपको यहाँ पर लोकेशन को ऑन कर लेना है। तो यहाँ पर जैसे कि मेरा लोकेशन अभी ऑन है, अगर आपका यहाँ पर ऑफ होगा तो इसे ऑन कर लेना है। तो यहाँ से हम इसे ऑन करेंगे। ऑन करने के बाद अब हमें यहाँ पर नीचे एक ऑप्शन मिलता है सी आल का। तो यहाँ पर हम सी आल वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। तो सी आल वाले ऑप्शन पर जैसे हम यहाँ पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर हमारे सामने बहुत सारे एप्लीकेशन शो हो जाते हैं जो लोकेशन को trace करते हैं। तो यहाँ पर हम मैप वाले सेक्शन पर क्लिक करके अलाउ ऑल the time वाले सेक्शन पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद में हमें बैक चले आना है। बैक आने के बाद हम यहाँ पर आ, हमें करना है इसका क्लियर डाटा। तो सी आल पर क्लिक करेंगे, मैप पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर इंटरनल स्टोरेज पर क्लिक करेंगे और इसका यहाँ से हम इसका क्लियर डाटा कर देंगे। क्लियर डाटा करने से क्या होगा कि हमारे जब हम उस मोबाइल को trace करेंगे तो यहाँ पर हमें किसी भी प्रकार की कोई भी दिक्कत नहीं होगी और हम बहुत आसान तरीके से उसके मोबाइल को trace कर सकते हैं, ट्रैक कर सकते हैं, पता कर सक कर सकते हैं कि वो व्यक्ति अभी कहाँ पर है। तो हम बैक चले आते हैं क्लियर डाटा करके। अब यहाँ पर हमारे सामने ऑप्शन मिलता है गूगल लोकेशन शेयरिंग का। तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ से हमें लोकेशन शेयरिंग पर अपनी ईमेल आईडी को चेक कर लेना है कि लगी हुई है या नहीं। तो इसको भी यहाँ पर देख लेना है। तो यहाँ पर मेरी ईमेल आईडी सेट है लोकेशन शेयरिंग के ऑप्शन पर। अब हमें बैक चले आना है। तो हम जल्दी चलिए दोस्तों यहाँ से हम बैक आते हैं और बैक आने के बाद अब आपको यहाँ पर हम trace करके दिखाएंगे किस तरह से हम मोबाइल को trace करेंगे। तो यहाँ से हम शटर डाउन करके यहाँ से भी इसकी लोकेशन को ऑन कर देते हैं। तो यहाँ से हमने इस लोकेशन को यहाँ से ऑन कर दिया है और सिंपली यहाँ पर हम मोबाइल नंबर से ही यहाँ पर हम दूसरे मोबाइल को trace करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करेंगे और सर्च बार पर टाइप करेंगे फाइंड my phone. तो यहाँ पर हमने find my phone को टाइप किया और इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के बाद इसे हम जैसे ही ओपन करेंगे तो जैसे ही इसे यहाँ पर हम ओपन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। तो क्लिक करने के बाद हमारे सामने एक इस प्रकार से इंटरफेस शो होगा। यहाँ पर हमारी जितने भी मोबाइल में ईमेल आईडी होगी वो यहाँ पर शो हो जाएंगी, मगर हमें यहाँ पर क्लिक नहीं करना है। हमें क्लिक करना है नीचे साइन इन एस गेस्ट वाले ऑप्शन पर। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर मैंने एरो का निशान भी लगा दिया है। तो इससे आप देख सकते हैं कि साइन इन एस गेस्ट वाले सेक्शन पर क्लिक करना है।
तो इस पर हम जैसे क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमें उसके मोबाइल नंबर को यहाँ पर फिल करना होगा या उसकी ईमेल आईडी को। तो ईमेल आईडी तो हमें लोगों को पता नहीं होगी, तो यहाँ पर हम उसका सिंपली mobile नंबर ही फिल कर देंगे और यहाँ पर नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर हमने जैसे ही नेक्स्ट बटन पर क्लिक किया, क्लिक करने के बाद आपके सामने एक इस प्रकार से इंटरफेस शो होगा। तो हमें उसकी ईमेल आईडी का पासवर्ड यहाँ पर फिल करना होगा। अगर यहाँ पर हम उसकी ईमेल आईडी का पासवर्ड हमें नहीं पता है तो हम किसी भी तरह से उसके मोबाइल को trace नहीं कर सकते हैं। अगर हमें यहाँ पर मोबाइल का पासवर्ड पता है तभी हम यहाँ पर इसको ट्रैक कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम उसका सिंपली पासवर्ड फिल करेंगे और यहाँ पर नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देंगे। तो चलिए दोस्तों, यहाँ से हम उसका पासवर्ड फिल कर दिया है, नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर दिया है। अब यहाँ पर आपको allow on white using app पर क्लिक करना है और यहाँ से देखिए दोस्तों, उसका मोबाइल का लोकेशन हमारे मैप के अंदर आ चुका है और उसका मोबाइल भी आ चुका है, मोबाइल का नाम भी आ चुका है। और यहाँ से इरेज पर क्लिक करके हम उसका डाटा भी डिलीट कर सकते हैं और सिक्योर पर क्लिक करके हम यहाँ से कोई भी लॉक लगा सकते हैं। प्ले साउंड पर क्लिक करके हम कोई सा भी सॉन्ग उसके मोबाइल में बजा सकते हैं।